सास लएनों में थुड़ी दिक्कत हो रही है एड़ गिंटे बाद अब लोग आगवास कालियंतिस पहुंचेंगे ये माना जाता है कि इस साइड जो एलीट लोग थे वो रहते थे घर बड़े बड़े हैं दिवारे बड़ी बड़ी हैं और उस साइड वर्किंग क्लास रहती थी जो एलीट लोगों के ओर्डर्स मानती थी आज मैं तुम लोगों को यहां आन्देस के माउंटेन रेंजेस में लेकर आया हूँ ये जगा दुनिया के साथ वंडर्स में से एक मानी जाती है इसका नाम है माचू पीचू यहां पहुंचने से पहले शुरू से शुरू करते हैं सुबह के साढ़े तीन बज रहे हैं और हम लोग जा रहे हैं पेरूर के इंकर सिविलाइजेशन के आखरी गाहों में पिछली जो वीडियोज देखी थी आपने वहां पे मैं लीमा में था तीन मेटर की हाइट सी लेविल से यहां पे कुसको 3800 मेटर की हाइट सी लेविल से सास लेने में थुड़ी दिक्कत हो रहे हैं सपोजरली यहां से वांचाक से हम लोग भी बस लेनी है और जा तामभा और जान तामभा कुछ ना ना मेर से प्रणॉम्स नहीं हो रहा है और ट्रेंड स्टेशन है पता नहीं बस किदर है यहां पे एक तमराइख खोल के देख ती कसी नहीं है तिक यह वेटिंग लूम है यह रही बस पाइनली इसे आगे ट्रेन यहां से माचु पीचु जाने के लिए कितने ही बड़े बड़े पहाड है है माचल जासी फीलिंग आ लिया इदर वाट यू गेरिंग खिश और जानता है तामभो मैं अपने पास दस मिनिट थे तो दस मिनिट के अदर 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 अपने कॉफी पीचु बेगी कुछ पिस्टाशियों खा रहे हैं और एक कीश खा रहे हैं जब तक ट्रेन रेडी होती है ट्रेन बोर्ट करेंगे वाज राइड होएगी माचु पीचु तक तो गुड अगर कॉंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक शाइक सब्सक्राइब सुब्सक्रूइब शेयर वूर करो जनता के साथ और जानता है तामभो से माचु पीचु जाने के लिए दो ट्रेन कंपनीज चलती हैं एक का नाम है इंका रेल एक का नाम है पेरू रेल जो जो पेरू रेल है वो और क्यांसी है जिसमें हम लोग जाएंगे उसमें से व्यूज बहुत अच्छे आते हैं थोड़ी देर में वो भी दिखाता हूं आपको ओजानताई तामभो ट्रेन सेशन अल्मुस 2,800 मीटर की हाइट पे है सी लेविल से अभी हम लोग पेरू रेल मे कि वीज एजोइ करो कि इस ट्रेन में सफर करते हुए ऐसा फील हो रहा है कि हिमाचल के किसी छोटे से गाउं के बीचों बीच में से निकल रहे हैं जो कि बहुत बड़े-बड़े पहाडों से बहुत सुन्दर पहाडों से कवर हो रखा है अब ज्यानी भाई साब की वारी आपको पुछ ग्यान ब प्रण हो पर दूनिया की थर्ड रेल लाइन पहले अब फेली इसींग चेहां तेबिट रेल लाइन उसके बाद लीमा टू वांकाजो लाइन उसके बाद तीसरे नंबर पर यह रेल लाइन आती है आपको मैं जब व्यान बांट रहा था तो यहां रिफ्रेश्मेंट सर्व प्षाइब हो रही है मैंने खौकाी मांगि है खोका टी कोका लीवस टी यह जहना पर हम लोग 2800 ब升 पे दिमिफटि र्वविण के ङायिवह लिषिस किया गरीन Marcus क्ँछ्भी किन ही आप के अगर का सब्सक्रावी यह के लिए है कि इसे आप का उक्सेजन और जो ब्लड होता है वो पूरी बॉडी तक आराम से पहुच सकता है तो हम लोग फोकट ही एंजोई करते हैं फोड़ा भूश्ट देते हैं अपने हाट को यह यह रहा माचुपीचु ट्रेन स्टेशन से निकलते ही व्यूज यहां से अभी हम लोग दस बजे के आसपास माचुपीचु की तरफ जाएंगे आई थिंक फंदरा बीस मिनिट की एक बस होएगी उस बस से फिर हम लोग माचुपीचु पहुंचेंगे तब तक आप यह थोड़ा बहुत व्यूजोई करो वैसे तो इस ट्रेन स्टेशन का नाम अग्वास कलियंटेस है बट इसको माचुपीचु भी बोल देते हैं क्योंकि यहां से माचुपीचु बस पंद्रा बीस मिनिट का रस्ता है ट्रेन स्टेशन उदर है उदर से इधर को आते हैं एक और छोटी सी बस पकड़ने के लिए पंद्रा बीस मिनिट की यहां पे मार्केट टाइप की लगी हुई है मारता चेक कर रही है कि अगर हम गाइड के साथ जाएंगे तो एट लिस्ट थोड़ी नॉलेज हो जाएगी जगह के बारे में और यह इस जगह की छोटी सी मार्केट की वाइप से इन टोपियों को हाथ लगाते हैं तो बहुत ही मज़े वाली फीलिंग आती है बहुत सौफ्ट है यह एड दे एंड हम लोग गाइड के साथ ही जा रहे हैं ओल्गा हमारी गाइड है जो पिछे आ रही है हमारता के साथ एट लीस्ट इतनी दूर से आए है एक ही बार की बाचू-पिचू के बारे में अभी हम लोग पैदल चलके बस स्टेशन के आसपास जा रहे हैं कहीं आदे गंटे में बस निखलेगी माचू-पिचू के लिए ओल्गा हमारे लिए लाइन सेव करेगी उदर बस के लिए लाइन लगनी शुरू हो गई है तब तक हम लोग कुछ गुंते फिरते हैं देखते हैं क्या है सी निदर यहां पे सारे लोग हांग आउट कर रहे हैं माचू-पिचू जाने से पहले हम लोग ने आगवा कलियंतिस के टांस्क्वेर में थोड़ी वाक करी अब बस ले रहे हैं बस पुछे मिंटों में माचू-पिचू-पिचू पहुचने वाले हैं क्या स्यास्या बस राइड के बाद अभी हम लोग इस ताइम माचू-पिचू के अंदर है जो पहली चीज़ ओलगा ने हम लोग को दिखाई एंटर करते हुए वह यह कुछ कमरे हैं जहां इंका लोग अपना खाना रिजर्व करके रखते थे जो इंकमरों की छटे हैं वो औरिजनल नहीं जब 1911 में येल उनिवेसिटी के अर्के लॉजिस्ट को मस्या मैं हाइरम बिंगम को ये जगा मिली ओल्गा बता रही है कि माचू-पिचू में यहां पे इंका लोग इसलिए आते थे क्योंकि वो जो आपर सूपर पावर्स होती थी उनके कॉंटाक्ट में रहना चाहते थे वो बिलीव करते थे कि सबसे उपर बगवान होता है उसके बाद एक बढ़र्स होती है कॉंटूर करके वो 3000 में रहती है और माचू-पिचू 2800 में परी रेंज पर है इंका लोग बिलीव करते थे कि 2800 मेटर की रेंज पर माचू पीचू की जियोग्राफी यूज़ करके वो लोग उस कॉंडोर बर्ड के थ्रू भगवान के टच में आएंगे और पाउरफुल बनेंगे और दूसरे सिविलाइजेशन से जो उनको कॉंकर करेंगे यह भी बिलीव किया जाता है कि जो माचू पीचू है वहां सिरफ जो विज्ञान लोग होते थे जैसे उस टाइम के एंजिनियर्स उस टाइम के डॉक्टर्स उस टाइम के जो भी नॉलेज़िबल लोग सिरफ वो आते थे सेर्म मैंने भी पहली बड़ी देखा है लामस और यह यहीं पर रहती है और यह बिलीव किया जाता है कि यह लोग घास साफ करती है यहां पर ऐसे जैसे बहुत लोग होते हैं कि हमारी जगा तुम क्या कर रही हो इदर एदुकेशन गेन करने सेरिमनीज करने और भगवान के उपर सुपर पावर के साथ कॉंटाक में आने के लिए वो लोग आते थे जो इनका इंका लोगों का जो कापिटल में हब था वो कुसको में ही था कुसको जहां हम लोग रोके हुए आर्कियोलोजिस्ट और गाइड्स जमीन के नीचे दबा हुआ है यह लोग धीरे धीरे और नया माचो पिचू एक्स्प्लोर कर रहे हैं बट अभी इस पॉइंट अफ टाइम पे इनका मेन जो फोकस है वो है एक्जिस्टिंग को प्रोटेक्ट करना एक्जिस्टिंग को कंजर्व करना क्योंकि काफी इंसिड नहीं था पहले जब मर्जी जितने मर्जी लोग आए अब लिमिटेड नंबर अफ लोग आते हैं यहां माचू पिचू का यह मेन गेट है जो कुसको से कनेक्ट करता था यहां पे छे और गेट हैं बट इसको मेन गेट बोलते हैं क्योंकि जो मेसेंजर्स होते से उस ताइम वो यहां से भाग के जाते थे यह पूरी ट्रेल यहां से लेके कुसको तक बनी हुई है पंतालिस किलोमेटर जब हम ट्रेन से आए हैं वो इमाजिन करो यह कितना होगा तो इसको इसको इसलिए आना जाता है क्योंकि जो मेसेंजर्स लोग होते थे वो यहां से भाग के जात ताइम के होते थे उनको मेसेज रिलेवर करने के लिए यह जितनी वी आप construction देख रहे हो इदर माचु पीचू में यह सभी original construction है जब Spanish लोग early 15th century में उन्होंने American land discover करी तो उन्होंने mass destruction करना शुरू करा सारे लोगों को मारना शुरू करा जितनी भी construction थी यहां की traditional indigenous लोगों की या इंका civilization की या जो भी और civilizations थी यहां अमेरिका में साउथ अमेरिका में उनको सब को destroy करना शुरू करा Spanish लोगों ने Machu Picchu safe इसलिए रहा क्योंकि जो इंका लोग थे उनको पता लग गया था 1520 में कि Spanish लोग आये हैं और वो सब destroy कर रहे हैं Machu Picchu एक sacred place थी इंका लोगों की जहां पे वो education ceremonies और important activities करते थे तो इसको बचाने के लिए वो सब लोग यहां से चले गए इसकी वज़े से Spanish लोगों को Machu Picchu नहीं मिला और यह अभी तक safe है और इंका लोगों ने जब Machu Picchu abandon किया Abandon करने से पहले उन्होंने काफी चीज़े जला दी, destroy कर दी क्योंकि वो नहीं चाते थे कि Spanish लोग आएं और उनको इंका civilization की knowledge इसकी वज़े से उन्होंने काफी चीज़ें खुद भी destroy कर दी थी और जो आज की डेट में Machu Picchu बचा है वो कहा जाता है माना जाता है archaeologist के हिसाब से यह सिरफ 40-50% Machu Picchu है जो originally exist करता था और उस 40-50% में से जो हम देख रहे हैं आज की डेट में डिस्कवर किया गया है खुदाई करके वो सिरफ 60-70% है ओल्गा के पास यहां पे कुछ इंट्रेस्टिंग पुरानी फोटोस है यह राम बिंगम है जिसने डिस्कवर किया था माचु पी चुको आपिन यहां पर लोकल लोगों को पता था बट जो दुनिया को पता लगा वो उसने वताया यह सारी पुरानी फोटोस है माच चुपी चुकी जब एक्सपीडेशन शुरू ही हुआ था और नाशनल जोग्राफिक और काफी आर्कियोजिस्स ने इकट्थे मिलके यह डिजाइन बनाया है इनोंने इमाजिन किया कि उस जमाने में वो लोग ऐसे रहते थे यहां पे जो रीसर्चर्स हैं उनका मानना है कि इदर छेसो से हजार लोग रहते थे और जब वो यहां से भाग के गए तब तक भी कंस्रक्शन कंटीनू हो रही थी जो आप मेरे पीछे बड़े पंथर देगा यह वाले पंथर यह माना जाता है कि इनको तोड़के वो कंस्रक्शन कर रहे थे इनके नीचे बहुत सारे टूल चुपाए हुए थे और जब इंका लोगों को पता लगा कि स्पानिश लोग आए हुए हैं और सब कुछ डिस्ट्रॉय कर रहे हैं वो लोग सब कुछ यहां पे छुपा के भाग इस छोटी सी जगा में अलग-अलग क्लाइमेट इन जाता है जो कि इतनी छोटी जगह पे इतने डिफ्रेंट काईप की क्रॉप्स ग्रोग कर रही थी उसका मारता को ठंड लग रही है स्वेटर पहन रही है मैं भी पहन लेता हूं यह एलीट लोगों का इलाखा है और यहां उनका गेट काफी बड़ा है काफी फैंसी है उस ट यह एलीट लोगों का एरिया है उपर की साइड उनके घर है यहां पे उनका परस्नल स्टोरेज एरिया होता था जहां पे वो खाना स्टोर करते थे यह जो विंडोस है यह एर फ्लो के लिए जिससे की युमिडिटी ना हो इधर उनके खाने में और सेफ बचा रहे और कुछ इन स्ट्रक्चर्स पे कुछ रिंग बगएरा लगे हो है जो कि वो रोप्स बगएरा टाइ करने में यूज करते थे स्ट्रक्चर को होल्ड करने के लिए अभी जिस एरिया में हम लोग यह जो हाइख लास सोसाइटी ती उस टाइम पे उसके घर है यह जहां में एंटर कर र करने के लिए और जो यह है यह शेल्फ वगएरा है उनके किचन में समान रखने के लिए और दूसरी साइड में इसी के सामने बड़े गेट के साथ एंटर जहां कर रहे हैं यह उनका घर है I mean bedroom वगएरा है वो लोग जमीन पे सोते थे लामा की स्किन जो बहुत साफ्ट होती है उसको विचा के और जो यह खिड़किया टाइब की लग रही है यह शेल्स है और माना जाता है यहां वो लोग समान रखते थे और मुम्बत्ती वगएरा जलाते थे इनके उपर मुम्बत्ती तो नहीं बट दी यह वगएरा बोलो यहां पर हम सेंट्रल एरिया में यह में सेरिमोनियल प्लाजा है वहां माना जाता है कि एक में टेंपल है वहां माना जाता है टेंपल अफ थ्री विंडोस यह डेडिकेट करते हैं जो कॉंडोर बर्ड है उसको पूमा को और स्नेक को पूमा को यह स्ट्रॉंग अनिमल मानते हैं अर्थ पे कॉंडोर के बारे में मैं पहले ही बता दिया था आपको और जो स्नेक है वो ये मानते हैं कि वो स्ट्रॉंग क्रियेचर है अर्थ से नीचे और यहाँ पर प्रीस्ट का कमरा है यहाँ पर यह लोग से करते थे और यह जो बड़े-बड़े पत्थर देख रहे हैं आप बीच में यह एज अन आल्टर और यूज करते थे वो लोग सेरेमोनी प्रॉसेस अपने करने के लिए इदर माना जाता है कि कई एक्स्ट्रीम सिचुएशन्स में यह लोग छोटे बच्चों की और वर्जिन लड़कियों की बली भी देते थे जब इन्होंने काफी टाइम ड्रॉट फेस किया जब आर्टियो इस जगह की खुदाई कर रहे थे तो काफी बच्चों की उनको हड़ियां मिली और वर्जिन लड़कियों की हड़ियां मिली मेजरली जो सेरेमोनी इसमें बली चड़ाई जाती थी वो जानवरों की होती थी या खाने की होती थी बट कई स्पेशल सेरेमोनी इसमें बच्च वो mostly ऐसे हैं ये इसलिए माना जाता है क्योंकि उनके लिए ये जगा बहुत important होती थी जो सबसे अच्छे पत्थर और जो सबसे अच्छे डिजाइन के पत्थर होते थे वो यहां ये जो seven wonders of the world है उसमें से एक है जो ये एरिया है ये में आजाता है ये रियूनियन पॉइंट है वो वला mountain क्लाइब करने से पहले जो इंका लोग थे वो यहां पे अपना जो special ceremonies होती थी वो सिरफ उस mountain पे होती उस special ceremony के लिए जो जो भी वो लोग प्रिपेर करते थे यहां प्रिपेर करते थे यहां पर उनकी इंडेस्ट्री स्टाइब की होती थी यहां पर वो टेक्स्टाइल बनाते थे अपना रोग का काउंटिंग सिस्टम जो होता था यहां पर डिवलप करते थे और वो लोग यहीं पर रहते थे इन गरों में जो की बहुत छोटे हैं as compared to जो आपने पहले जो एलीट क्लास के घर देखे आज के लिए इतना ही बहुत था अभी हम लोग एक्जिट कर रहे हैं लंच पगरा करें अब के लिए चलते हैं चंगा बाई